गाइस रेड सन गॉड की आर्मी ने मेरी फैमिली और साथ साथ में avengers की फैमिली को किडनैप कर रखा है, वो भी स्टार्क मेंशन में। इसलिए मैं ना यहाँ पर ये बहुत ही छोटा सा सिर्फ दो तीन डॉलर का एक सूट खरीद के लाया हूँ, जो कि है असल में all father lava god का सूट। हे avengers, तुम लोग चिंता मत करो, मैं इस सूट को पहनकर ताकतवर बन जाऊंगा, इसको अपग्रेड करूंगा, उसके बाद इस रेड सन गॉड की आर्मी को और रेड hulk की आर्मी को छोड़ूंगा नहीं।
अरे बाप रे, ये क्या लाया है Franklin तो?
मैं तुम्हारी मौत लेकर आया हूँ, समझे? गाइस देखिए यहाँ पर एक तो ये रेड hulk है, ऊपर से इतनी बड़ी बड़ी आर्मी।
अरे उस सुख लकड़ी से मारेगा मैं, इसकी हालत तो देख।
इसका इतना मजाक मत उड़ा, मैं ना इसको अपग्रेड करूंगा। अरे Franklin तू इसको कैसे अपग्रेड करेगा? अरे बाप रे, ये तो खत्म सूट है।
बिल्कुल Franklin भैया, हम तो मर गए।
नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, मुझ पे प्लीज बिलीव रखो, मैं तुम सबको बचा लूंगा। गाइस इन सभी को हराने के लिए और साथ साथ में इनका जो मालिक है जिसको ये सभी रेड सन गॉड बोलते हैं।
हाँ बिल्कुल सही कहा Franklin, मैं हूँ रेड सन गॉड।
गाइस मुझे इन सभी को हराने के लिए एक all father lava god बनना ही होगा।
हा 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 हा, तेरे बस की कुछ नहीं है।
गाइस आप लोग ना प्लीज प्रूव करो कि यहाँ पर दोस्ती की ताकत ज्यादा होती है।
अरे मूछों की कसम, इससे बड़ा जोक मैंने नहीं सुना।
क्या तुम लोग मजाक उड़ा रहे हो मेरा? avengers तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें अभी बचाऊंगा अपने सूट को अपग्रेड कर कर। गाइस आप लोग ना जल्दी से प्लीज वीडियो को लाइक कर दो और जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर मैंने वेल्डिंग मशीन का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। अब ये मेरा सूट बहुत ही जल्दी अपग्रेड होगा अगर आप सही से वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी। प्लीज गाइस लाइक बटन जरूर दबाना।
अरे बाप रे, ये क्या, इसका सूट तो सच में अपग्रेड हो रहा है बॉस।
हाँ गाइस देखा, मैंने अपने छोटे मोटे सूट को एक बड़ा सा all father lava god Hulk का सूट बना लिया।
ये क्या, अरे बाप रे, किसने मारा मुझे? नहीं।
ओ my God guys, ये क्या हुआ? रेड सन गॉड को किसने मारा? खैर अच्छा ही हुआ यहाँ पर उसको मारा। अरे रेड hulk की आर्मी चलो निकलो यहाँ से, वरना avengers में। अरे बाप रे,
अरे मार दिया मूछों की कसम।
अरे Franklin तू हमें क्यों मार रहा है? अरे मैं नहीं मार रहा, ये तो कोई और है। नो नो
Franklin भैया आप हमें क्यों मार रहे हैं?
अरे नहीं मेरे भाइयों, मैं तुम लोगों को क्यों मारूंगा, मैं तो तुम्हें बचाने के लिए आया था उल्टा। ओ नो दोस्तों, कोई यहाँ पर कुछ गलत साजिश रच रहा है। कौन है? आ, <laughs> कोई बचा है। ये तो lava god है। अरे बाप रे, ये तो lava god है गाइस, ये तो हमारे स्टार्क मेंशन के ऊपर आगे पड़ गया।
मार दिया, बचा। ही फेंकी भैया ये क्या हो गया?
Franklin, Franklin हमें बचा मेरे भाई।
ही फेंकी भैया बचाइए।
hulk को बचाओ, hulk तड़प तड़प कर मर रहा है। ओ नो, ये lava god को किसने मार दिया? ये हमारे स्टार्क मेंशन के ऊपर क्यों आया है? अरे Franklin मुझे बचा ले, तेरा स्पाइडरमैन मर रहा है।
मैं भी मर रहा हूँ।
ओडिन क्यों सब, मैं भी मर रहा हूँ। दोस्तों मैं तुम सबको कैसे बचाऊं मेरे shinchan. ओ नो, अरे बाप रे गाइस, कोई प्लीज लाइक कर दो अब तो वीडियो। ये सब क्या हो गया? Franklin, Franklin मुझसे वादा कर, तू हम सबको बचाएगा और lava god को किसने मारा है ये भी पता करेगा, लेकिन कैसे मुझे समझ नहीं आ रही है। अरे बाप रे गाइस, मुझे जल्दी से यहाँ से बाहर निकलना होगा। ओ नो, अरे बाप रे फाइनली गाइस मैं बाहर निकल गया। मुझे avengers को भी जल्दी बचाना होगा। लेकिन गाइस मेरी मेरी बॉडी में जान नहीं बची है, मुझसे उठा नहीं जा रहा है। कोई है? हमारी मदद करो प्लीज़ एंबुलेंस बुलाओ। यहाँ पर सब खत्म हो जाएगा। एक मिनट, ये क्या हो गया एक साथ से?
यही फ्रैंकी भैया ये सब सोच रहे हैं हमारी वजह से LAVA GOD मरा है। बिल्कुल सही कहा।
बाबा साहब हम तो गए। hulk भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा मजबूर हो गया है। अरे हम तो आज मारे जाएँगे।
बिल्कुल सही कहा।
ओडिन कसम ये क्या हो गया?
Franklin प्लीज़ हमें बचा। ये सब के सब सोच रहे हैं कि LAVA GOD हमारी वजह से मरा है क्योंकि तू all father LAVA GOD बनना चाहता था। बिल्कुल LAVA GOD को बददुआ लग गई। बिल्कुल मेरे भाई LAVA GOD को इन Franklin की फैमिली और avengers की फैमिली मारा है।
इसलिए आज मैं इनको कच्चा चबा जाऊँगा। ये मेरे बेटे को मारे हैं, मैं इनको खा जाऊँगा। गाइस ये गॉड फादर टाइटन तो हमें कच्चा खाने की बात कर रहा है।
अरे Franklin प्लीज़ बचा। <laughs> बॉस खा जाइए एक को एक को तो मैंने फेंक दिया।
ओडिन कसम मुझे भी मार दिया। नहीं मेरी फैमिली ने कुछ नहीं किया। अरे बाप रे नहीं प्लीज़ मार दिया।
hulk को प्लीज़ मत मारना। अरे hulk तो बहुत नादान है, hulk तो मासूम है। नहीं hulk को मत मारो। अरे चल निकल यहाँ से।
जल्दी से इन सबको दो, मैं इन सबको कच्चा खाऊँगा। वाह भाई साहब, वाह Franklin.
अरे Franklin भैया हमें बचाओ।
नहीं गाइस एक एक करके मेरी पूरी फैमिली को ये लोग गॉड फादर टाइटन के मुँह में फेंक रहे हैं।
ही फ्रैंकी भैया माफ़ करना हम नहीं बच पाएँगे।
नहीं मैं तुम सबको बचा लूँगा।
अच्छा तू खुद को तो बचा के दिखा।
बिल्कुल ये खुद को भी नहीं बचा पाएगा।
नहीं इसने मुझे नीचे फेंक दिया।
आजा तुझे भी खाऊँगा। यम यम यम।
नहीं नहीं नहीं
एक मिनट ये क्या? मैं गॉड फादर टाइटन के मुँह में से पता नहीं कहाँ के गिर गया। टोनी स्टार्क, avengers, तुम लोग कहाँ हो? गाइस शायद वो भी मेरी तरह बच गए होंगे। गाइस हमें उन सबको ढूंढना होगा। ओह नो, इतनी गरीबी में मैं इनको कैसे बचाऊँगा? पूरी दुनिया मेरे खिलाफ है, avengers फैमिली के खिलाफ है। ये सोचते हैं कि हमारी वजह से all father LAVA GOD की मौत हुई। लेकिन दोस्तों मुझे लगता है <laughs> किसी अपने ने ही all father LAVA GOD को मारा है और हम पे इल्ज़ाम लगा दिया है। <laughs> उस चक्कर में सारे avengers मर गए। मेरा shinchan पिनचैन भी नहीं मिल रहा मुझे, चॉप भी नहीं मिल रहा। और टोनी स्टार्क कहाँ पर है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। दोस्तों मैं तुम सबको बचाऊँगा, ये भी पता करूँगा कि LAVA GOD को किसने मारा है, किसने यहाँ पर हमें इल्जाम में फंसाया। गाइस हमें जल्दी चलना होगा और जाके पता करना होगा कि टोनी स्टार्क कहाँ पर है। साथ साथ में एक मिनट गाइस वो क्या चल रहा है वहां पर? वहां तो रेड hulk की आर्मी है।
रेड hulk की आर्मी मुझे छोड़ दे।
ये तो टोनी स्टार्क की आवाज है।
हाँ सोना लेकर कहाँ जा रहा था? चुपचाप बता, क्या प्लान है तेरा? मैं यहाँ पर all father god बनूँगा और तुम सबसे बदला लूँगा अपने avengers को मारने का और Franklin को मारने का, उसकी फैमिली को मारने का। ये लो, सबको मार दूंगा।
ओह my god guys, Tony Stark के पास इतना गोल्ड कहाँ से आया?
बेवकूफ कहीं के बड़े आए थे मुझे मारने वाले। मुझे यहाँ पर all father god या उससे भी बड़ा गॉड बनने से कोई नहीं रोक सकता। मैं यहाँ पर यह भी पता करके रहूंगा कि असल में LAVA GOD को किसने मारा है।
ये तो मुझे ही पता करना है, हैं?
टोनी स्टार्क के पास 200 मिलियन डॉलर का गोल्ड है। लेकिन एक मिनट गाइस, ये 200 मिलियन के गोल्ड का इस्तेमाल करके all father god या कोई और सा गॉड कैसे बन सकता है? ये सब क्या कह रहा है? गाइस मुझे टोनी स्टार्क का पीछा करना होगा, इसके बाद ही मुझे पता चल पाएगा कि असल में टोनी स्टार्क कहां जा रहा है इतने सारे गोल्ड को लेकर, और ये पूरी दुनिया के गॉड से कैसे लड़ेगा, ये पता कैसे करेगा कि LAVA GOD को किसने मारा है। एक मिनट गाइस, ये क्या सामने कौन है?
और बाची क्या चाहिए तेरे को?
ये तो मिस्टर रेड है, ये तो दुनिया का सबसे ही बड़ा चोर है। कहने का मतलब ये चोरी का सामान खरीदता और बेचता है गाइस, और ये डॉक्टर मिक्सिट का भाई भी है।
मिस्टर रेड, मुझे यहाँ पर दुनिया का सबसे बेस्ट स्मार्ट लैपटॉप चाहिए जिसके इस्तेमाल से मैं गॉड बन जाऊं। बिल्कुल बाची, उसके लिए तुझे मेरे को पूरे सौ मिलियन डॉलर देने होंगे। बिल्कुल मिस्टर रेड, यहाँ पर जितना भी गोल्ड है उसमें से सौ मिलियन डॉलर ले लो और मुझे एक स्मार्ट लैपटॉप दे दो।
What, Tony Stark ने 100 मिलियन डॉलर का गोल्ड मिस्टर रेड को दे दिया एक लैपटॉप के लिए, और ये बोल रहा है कि इस लैपटॉप से ये गॉड बन सकता है। ये सब क्या हो रहा है? मुझे ऐसा लगता है मरने के बाद मुझे अजीब सपने आ रहे हैं। नहीं गाइस, मरने के बाद सपने थोड़ी आते होंगे किसी को। दोस्तों हमें टोनी स्टार्क का और पीछा करना होगा।
हाँ ये वाली लोकेशन सही है।
गाइस ये तो अपने ही गोल्ड पर बैठकर लैपटॉप चला रहा है। आइडिया, मैं ना झाड़ियों में छुप जाता हूँ, कहीं ऐसा ना स्टार्क मुझे देख के छुपा ले चीजें। आप सभी तो जानते हो स्टार्क कितना शक करता है मुझ पर।
ऑलराइट, ये खोली बस मैंने वेबसाइट।
क्या ये किसी वेबसाइट को खोलने वाला है?
ये वेबसाइट मुझे आज गॉड बना ही देगी।
क्या? ओ my God guys, वो क्या लिख रहा है? All father diamond god suit shop.
तो मुझे यहाँ पर three headed red diamond god का सूट चाहिए, वो भी ऑल फादर वर्जन का। ये खरीदा।
ओ भाई साहब, टोनी स्टार्क ने इसलिए लैपटॉप लिया था क्योंकि इसने इससे 100 मिलियन डॉलर में giant all father three headed red diamond god का सूट खरीदा है। गाइस ये लैपटॉप कोई साधारण लैपटॉप नहीं है, इतना बड़े सूट को सिर्फ 100 मिलियन डॉलर में दे दिया। वैसे 100 मिलियन भी बहुत है मेरे हिसाब से, मेरे पास तो दो डॉलर ही है। गाइस एक काम करता हूँ, मैं भी उस लैपटॉप को चुरा लेता हूँ, मैं भी यहाँ पर टोनी स्टार्क की चोरी छुप के मदद करूंगा ये पता करने में कि LAVA GOD को किसने मारा है और कैसे हम avengers को और shinchan की फैमिली को बचा सकते हैं। ऑलराइट गाइस, मैंने लैपटॉप ले लिया है, अब जल्दी से जाता हूँ, देखता हूँ गाइस दो डॉलर में मुझे क्या मिलेगा। जल्दी भाग Franklin, इससे पहले कि टोनी स्टार्क ये देख ले। ऑलराइट दोस्तों, मैं काफी दूर आ गया हूँ टोनी स्टार्क से, वो मुझे देख नहीं पाएगा। अब एक काम करता हूँ, मैं भी कोई वेबसाइट ढूंढता हूँ। ये कौन से गॉड की वेबसाइट है? ये क्लिक किया मैंने, हैं? अरे यार ये तो लॉक्ड है। गाइस शायद इसको अनलॉक करने के लिए मुझे कुछ कोडिंग करनी पड़ेगी। हो जाओ, हो गई। ऊपर लिख रहा है guys all father lava god suit shop. इसका मतलब दो डॉलर में मुझे all father LAVA GOD का सूट मिल रहा है। ये कैसे पॉसिबल है? अभी बाय करता हूँ। What guys, मैंने सोचा था ये सूट बेकार होगा, लेकिन यार लिटरली में तो बहुत पावरफुल लग रहा है। चलो एक काम करते हैं, जंप लगा के देखते हैं। वाह, मैं यहाँ पर वहां से यहाँ तक आ गया जंप लगाकर। क्या बात है दोस्तों। चलो गाइस अब जल्दी से मैं shinchan पिंचन और चॉप को ढूंढता हूँ, मुझे वो मिल नहीं रहे। एक मिनट, ये तो गॉड फादर टाइटन है। अरे गाइस इसी ने तो खाया था मुझे, मेरी फैमिली को और avengers की फैमिली को। काफी मजा आ गया उन लोगों को खाकर। गाइस कहीं ऐसा तो नहीं है गॉड फादर टाइटन के हेड के या फिर मुंह के या पेट के अंदर मेरी फैमिली हो।
यही कोई हमें बचाए।
वाह भाई साहब, बस shinchan कहाँ पर है?
मुझे लगता है ये उसको खा गया है और हमको भी अपने मुंह में से पेट के अंदर ले लेगा। ही हमें बचाओ।
नहीं गाइस पिंचन एंड चॉप मुझे दिखे गॉडफादर टाइटन के मुंह के अंदर। गॉडफादर टाइटन मैं आ रहा हूँ।
कौन आ रहा है? ये ले, मैं तुझे मार दूंगा।
अरे बाप रे, ये तो बहुत ठंडा है। गाइस मैं हार नहीं मानूंगा, मैं एक all father lava god हूँ। मैं यहाँ पर अपने शरीर में से इतनी गर्मी इतनी गर्मी रिलीज करूंगा कि इसकी बर्फ पिघल जाएगी।
तू ऐसा कुछ नहीं कर सकता बच्चे, तू यहाँ पर मेरी बर्फ नहीं पिघला सकता।
ऐसा ये ले गाइस देखिए मेरी पूरी बॉडी में आग लग रही है।
नहीं, ये क्या, ये तो मेरी बर्फ पिघल रही है।
क्या बात है गाइस, मैंने यहाँ पर गॉडफादर टाइटन की बर्फ को भी पिघला दिया। लेकिन दोस्तों अभी मैं इतना पावरफुल नहीं हूं कि पिंचन एंड साथ साथ में अपने चॉप को बचा सकूं, क्योंकि ये गॉडफादर टाइटन बहुत खतरनाक है। इसलिए दोस्तों मैं यहाँ पर ना गॉडफादर टाइटन से बिना लड़े ही उन दोनों को बचा कर ले जाऊंगा। shinchan है ये क्या ना, अरे बाप रे, मैंने सोचा था मैं उनको बचा लूंगा, लेकिन गाइस गॉडफादर टाइटन तो गायब हो गया। कहां पर चला गया वो मेरे पिंचन चॉप को लेकर? और गाइस shinchan का तो कुछ पता भी नहीं है। दोस्तों मैं हार नहीं मानूंगा, मैं गॉडफादर टाइटन का पीछा करूंगा, उसको ढूंढ कर रहूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे मेरी फैमिली चाहिए ही। एक मिनट, ये कौन है?
अरे भाई काफी मजा आ गया उस बुड्ढे को मारकर।
बिल्कुल सही कहा, ये तो बुरे लोग लगते हैं मुझे। गाइस आइडिया, क्यों ना मैं यहाँ पर इन गोल्डन रिवेंजर हल्क्स को सोने में कन्वर्ट कर लूं।
अरे भैया कौन मार रहा है? अरे कौन है? अरे नहीं।
गाइस मैं इनको गोल्ड के बिस्किट्स बना दूंगा, क्योंकि मैंने इनमें आग लगा दी है, ये जल के गोल्ड में बदल जाएंगे। देखिए गाइस मैंने लिटरली मैं इनको तीन सोने की गोल्ड की ब्रैकेट्स एंड बिस्किट्स में बदल दिया है। ऑलराइट दोस्तों एक काम करते हैं, हम ना एक काम करते हैं, ये चेक करते हैं कि असल में कितना सोना है, जिससे कि यहाँ पर मैं वेबसाइट से कुछ बढ़िया सा सूट खरीद पाऊं। अरे वाह क्या बात है, मुझे तो यहाँ पर 45 मिलियन डॉलर मिल गए। ऑलराइट गाइस 45 मिलियन डॉलर में कोई ना कोई all father lava god का तो सूट मिलेगा ही। ऑलराइट दोस्तों मैं अपने लैपटॉप पे आ चुका हूँ और यहाँ पर एक बीच में सूट है 45 मिलियन डॉलर का। क्या बात है, इस सूट के तो हॉर्न्स भी हैं। अभी मैं इसको बाय करने वाला हूँ। क्या बात है गाइस, मैं यहाँ पर all father lava god revenger Hulk बन गया हूँ। इसका मतलब दोस्तों अब मैं यहाँ पर अपने पिंचन चॉप एंड shinchan को बचा पाऊंगा, लेकिन उसके लिए पहले मुझे गॉडफादर टाइटन को ढूंढना होगा। गाइस मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर गॉडफादर टाइटन के ही सुपर एनर्जी को फील करता करता हूँ। एक मिनट गाइस, मुझे सामने से फील हो रहा है जैसे यहाँ पर आसपास कहीं गॉडफादर टाइटन हो। गाइस अगर आपको भी गॉडफादर टाइटन दिखे तो प्लीज कमेंट में जरूर बताना। एक मिनट गाइस, गॉडफादर टाइटन मुझे दिख गया, ये रहा सामने। ये यहाँ पर क्या कर रहा है? ओ नो, यही हमें कोई बचा।
भाई साहब बचा लो।
गाइस मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है, गॉडफादर टाइटन ने पिंचन एंड चॉप को जाल में क्यों बंद कर रखा है और shinchan कहां पर है?
तुम लोग जल्दी ही मेरा शिकार बनोगे, फिलहाल मेरा पेट भर चुका है। हा, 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 और मैं बहुत जल्द बचे हुए avengers को भी खाऊंगा।
क्या avengers को भी? इसका मतलब शायद इसको पता चलेगा कि टोनी स्टार्क जिंदा है। बहुत हो गया, मैं तुझे जान से मार दूंगा।
ये ले, क्या बोला? तू मुझे मारेगा कीड़े? तू है कौन?
मैं इनका भाई हूँ Franklin. पहले ये पता shinchan का है।
shinchan को तो मैं कब का खा गया। हा हा।
ऐसा नहीं हो सकता, मैं तुझे जान से मार दूंगा।
ये ले, अरे नहीं, इतनी ताकत तुझमें कहां से आई?
मेरे भाई को मुझे वापस कर, ये ले।
ये कैसे हो सकता है गाइस यहाँ पर इसने मेरे shinchan को मार दिया। ओ नो एक मिनट पिंचन चॉप कहाँ है?
बाबा साहब ये कौन है? वो प्लीज़ हमें मत खाना।
यही हमें मत खाना, हम बहुत गंदे हैं।
अरे मैं तुम्हारा फैमिली मेंबर Franklin हूँ यार, तुम मुझे भूल कैसे गए?
बाबा बाबा कल तू तू लाल कैसे हो गया?
अरे असल में बहुत लंबी कहानी है, फ़िलहाल ये बताओ क्या गॉडफादर टाइटन सच कह रहा था? क्या सच में shinchan को उसने खा लिया?
बाबा भाई साहब मुझे भी खा लिया था वो तो मैं उसको हजम नहीं हुआ इसलिए वापस आ गया।
यही बिल्कुल सही कहा, हमारा shinchan हमें छोड़ के चला गया।
नहीं तुम लोग झूठ बोल रहे हो, ऐसा नहीं हो सकता है। एक मिनट, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है।
यही क्या ठीक नहीं लग रहा है?
ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई चीज़ बहुत तेज़ी से हमारी तरफ़ आ रही है।
बाबा बाबा कलवे बाबा डरा मत मुझे।
आप एक काम कीजिए फेंकी भैया, आप न जाके दुनिया की मदद कीजिए, मैं आपको ये पैसे देता हूँ।
एक मिनट, ये इतने पैसे कहाँ से आए पिंचन तेरे पास?
मैंने असल में गॉडफादर टाइटन के पेट में से कुछ पैसे चुरा लिए थे।
गाइस गॉडफादर टाइटन पैसे भी खाता है, मुझे तो पता ही नहीं था। खैर छोड़ो गाइस, मैं काम करता हूँ, यहाँ पर 60 मिलियन डॉलर में कोई बढ़िया सा सूट खरीदता हूँ। एक मिनट दोस्तों, 60 मिलियन डॉलर में तो सिमिलर सा ही सूट है। अरे यार इसमें तो कुछ नया है ही नहीं। चलो एक बार बाय करके देखता हूँ, तब पता चलेगा। ओ माय गॉड गाइस, वाह, मैं यहाँ पर giant all father revenger lava god Hulk बन गया। क्या बात है, काश shinchan मेरे सामने होता, ये सब देख पाता। लेकिन पिंचन एंड चॉप तुम चिंता मत करो, मैं यहाँ पर shinchan को ढूंढ लूँगा, बचा लूँगा।
यही ऐसा कैसे पॉसिबल है?
बाबा साहब मरने वाले वापस नहीं आते हैं, ऐसा नहीं है, कोई ना कोई वापस आ गया। एक मिनट, अरे बाप रे मुझे सही फील आ रहा है, बाप रे ये तो LAVA GOD है। गाइस ये इसी तरह से हमारे स्टार्क मेंशन में गिरा था और अब ये यहाँ पर क्या कर रहा है?
अरे नहीं, मैं इसको कैसे ज़िंदा करूँ?
ये तो टोनी स्टार्क की आवाज है गाइस, ये सब क्या चल रहा है? LAVA GOD के पास से टोनी स्टार्क की आवाज क्यों आ रही है?
यही फेंकी भैया सामने देखिए,
सामने, और टोनी स्टार्क है ये तो।
क्या ये टोनी स्टार्क नहीं है, ये तो रेड डायमंड गॉड है।
बाबा कलवा तू पागल हो गया है। ये सही कह रहा है बच्चों, मैं असल में टोनी स्टार्क ही हूँ।
टोनी स्टार्क, तूने LAVA GOD को इतनी जोर से फेंका क्यों?
असल में उसको फेंक नहीं रहा था, मैं उसको जिंदा करना चाह रहा था।
क्या? लेकिन ऐसे किसी को गिराकर जिंदा कैसे हो सकता है?
मैं उसको कोशिश कर रहा था आने की, लेकिन Franklin बिना रेड सन गॉड की एलिमेंटल पावर्स के हम अपने प्यारे LAVA GOD को जिंदा नहीं कर सकते। और जब तक हम इसको जिंदा ना कर लेंगे तब तक हमें पता नहीं चलेगा कि इसको किसने मारा है। तभी जाकर पूरी दुनिया हमसे नफरत करना बंद करेगी, तब जाकर हम avengers को भी बचा पाएंगे। और हाँ, shinchan को भी इन दुनिया वालों ने पकड़ रखा है।
क्या shinchan जिंदा है?
बिल्कुल वो जिंदा है, तो उसकी चिंता मत कर। एक बार दुनिया वालों को पता चलेगा हम गुनहगार नहीं है, हम यहाँ पर बेगुनाह है, तो वो shinchan को छोड़ देंगे।
लेकिन shinchan है कहाँ, मुझे देखना है।
अरे बाप रे, मुझे बचाओ।
गाइस मेरा shinchan जिंदा है। गाइस अगर आपको भी ये न्यूज़ सुन के अच्छी लगी तो कमेंट में जल्दी से I love you shinchan जरूर लिखना। ये सब लोग कैसे मजाक उड़ा रहे हैं मेरे भाई का, मैं ना सबसे बदला लूंगा।
Franklin, बदला सिर्फ हमें LAVA GOD के गुनहगारों से लेना है।
उसकी चिंता तो मत कर, मैं यहाँ पर रेड सन गॉड की एलिमेंटल पावर चुरा कर लाऊंगा, जिससे कि यहाँ पर तू ये पता कर पाए कि LAVA GOD को किसने मारा है और LAVA GOD को जिंदा भी कर पाए। चलो गाइस जल्दी चलते हैं और रेड सन गॉड की एलिमेंटल पावर चुराते हैं। गाइस बस मैं उस रेड सन गॉड के पास पहुंच गया, उसी की वजह से ये सब हुआ था। इसीलिए मेरी avengers की फैमिली एंड Franklin की फैमिली को किडनैप किया था और अब ये यहाँ पर मज़े से सो रहा है और इसी के बाद यहाँ पर पूरी दुनिया ने हम पे इल्ज़ाम लगाया कि हमारी वजह से LAVA GOD मरा है। और दोस्तों इसको देखिए,
अरे काफी आराम मिल रहा है। avengers और साथ साथ में Franklin की फैमिली तबाह हो गए।
गाइस देखिए रेड सन गॉड के हेड के अंदर उसका एलिमेंटल पावर वाला अंडा है। मुझे इसी को चुरा कर लाना होगा टोनी स्टार्क के पास। लेकिन यार कैसे जाऊं, सामने तो यहाँ पर तीन तीन जायंट रेड दद्दू hulk इसकी पूरी बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। ओह नो, इनसे मुझे लड़ना होगा। कोई नहीं दोस्तों, मैं यहाँ पर अपनी फैमिली के लिए कुर्बान भी हो जाऊंगा, तो मुझे परेशानी है।
अरे बच्चा तू यहाँ पर क्यों आया है, तेरा नाम क्या है?
मेरा नाम Franklin है।
अरे तू क्यों मजाक करता है, उसको तो मार दिया गया है।
नहीं, मैं जिंदा हूँ समझे, और मैं तुम सब लोगों को जान से मार दूंगा। और मुझे रेड सन गॉड की एलिमेंटल पावर नहीं दी तो दद्दू hulk मैं तुम्हारी उम्र का लिहाज भी नहीं करूंगा।
अरे बच्चा तूने हमें यहाँ पर बुढ़ा बोला, तेरे को शर्म नहीं आई, हम तुझे जान से मार देंगे।
अरे बाप रे, ये रेड दद्दू hulk तो ए, बहुत पावरफुल है,
निकल जा यहाँ से वरना हम तुझे गड़बड़ कर देंगे।
अरे बाप रे, जा रहा हूँ, ठीक है। ओ नो, ये रेड दद्दू hulk तो बहुत ही पावरफुल निकला।
अरे काफी मजा आ गया, काफी दिन बाद किसी को पीटने मिला, और लोग आए तो मजा आएगा।
नहीं दोस्तों, अभी मैं इनसे नहीं लड़ सकता, ये लोग बहुत ज्यादा पावरफुल हैं। मुझे यहाँ पर ना और ज्यादा बड़ा all father LAVA GOD का सूट खरीदना होगा, उसके लिए मुझे पैसे चाहिए। आइडिया, मैं जल्दी से टोनी स्टार्क के पास जाता हूँ और उससे बोलता हूँ कि वो मुझे कुछ पैसे दे। जल्दी जल्दी चलता हूँ। हैं ये क्या, hulk, hulk तू मेरे भाई जिंदा है।
अरे hulk जिंदा होकर भी मर चुका है।
एक मिनट,
अल्लाह पापा जी, अगर आपने उस black franklin की आर्मी से मेरा जायंट बेबी नहीं बचाया तो मैं आपके साथ नहीं लाऊंगा।
देखा तूने सुना, मेरा बच्चा मुझे धमकी दे रहा है कि अगर मैंने Franklin की फैमिली से वो खतरनाक उसका जायंट बेबी hulk का सूट नहीं उसको वापस दिलाया तो वो मेरे साथ नहीं रहेगा, hulk तो मर जाएगा, उसकी मम्मी नहीं रही, अब hulk भी मर जाएगा।
ऐसा नहीं है, मैं जायंट black franklin की फैमिली से
तेरी फैमिली का वो खतरनाक जायंट बेबी का सूट बचाऊंगा।
बिल्कुल, फिर hulk तुझे पैसे देगा।
क्या पैसे मिलेंगे? गाइस ये तो और भी अच्छी बात है, फिर तो यहाँ पर मैं giant all father lava god बन सकता हूँ नया सूट खरीद के। जल्दी चलते हैं, मैं भी तो देखूं ये black franklin ने उस बेचारे hulk के बेबी का सूट क्यों चुराया, ऐसा क्या खास है। एक मिनट गाइस, यहाँ पर मुझे कुछ ब्लास्ट होते हुए दिख रहे हैं, ऐसा लगता है जैसे यहाँ पर कोई तबाही हो।
अरे बाप रे, काफी ही मजा आ गया उस hulk के बेटे का सूट चुरा कर। अब इसको हम गॉड्स को करोड़ों में बेच देंगे।
क्या गाइस, ये कुछ ज्यादा ही जायंट नहीं है और ये तो थ्री हेडेड है। ओ my God, वो भी तीन तीन है। तभी वो बच्चा बोल रहा था कि Franklin की फैमिली। और गाइस देखिए यार, ये तो जायंट बेबी hulk का सूट है। ओ my God, मैंने तो सोचा नहीं था कि hulk के बेटे के पास जायंट बेबी hulk का सूट है। खैर दोस्तों, मुझे यहाँ पर black franklin फैमिली को हराना पड़ेगा।
अरे बाप रे, ये सामने से कौन आ रहा है? ए, तू गॉड तो लगता नहीं है, तू हमको hulk लगता है।
मैं यहाँ पर बहुत जल्द all father LAVA GOD बनूंगा, लेकिन प्लीज यार तुम लोग यहाँ पर hulk के बच्चे का सूट वापस लौटा दो, जिससे कि यहाँ पर मैं गॉड बन पाऊं।
क्या बोला तू हमको धमकी दे रहा है?
अरे बाप रे,
हम तुझे बताते हैं बेवकूफ, तू बेशक यहाँ पर LAVA GOD बनना चाहता है, लेकिन तेरे बस की कुछ नहीं है।
अरे बाप रे, ये तो बहुत पावरफुल है।
<laughs> ये ले, अभी और बताता हूँ तुझे। कहाँ गया? बाहर निकल Franklin, तू बचेगा नहीं। <laughs> मजा ही आ गया उसको पीट के। चलो रे, यहाँ पर तैनात रहो।
अरे नहीं दोस्तों, मैं किसी काम का नहीं हूँ, ना shinchan को बचा सका, ना टोनी स्टार्क को, ना avengers को, और अब hulk के बच्चे का सूट भी नहीं बचा सकता। मैं क्या करूँ? एक मिनट, ये कौन है?
ओ भाई काफ़ी मज़ा आ गया। मेरे को एक ऐसी मशीन मिल गई जो गॉड्स को भी मार सकती है, लेकिन कुछ ही गॉड्स को, छोटे वाले गॉड्स को।
ओ गाइस इसका मतलब ये मशीन ब्लैक Franklin की आर्मी को हरा सकती है। ए निकल यहाँ से।
अरे मार दिया। <laughs> अरे बाप रे कौन है तू? रुक तेरे को मशीन से बताता हूँ।
तेरी मशीन मैं फ़िलहाल लेके जा रहा हूँ, हट यहाँ से। गाइस ये सबके सब चोर जब से all father lava god मरा है ना, पूरी दुनिया का जीना हराम कर रखा है इन्होंने। ऑलराइट दोस्तों, मैं जल्दी से इस मशीन का इस्तेमाल करके ब्लैक Franklin की फैमिली की बैंड बजा डालता हूँ, उसके बाद hulk के बेबी को बचा लूँगा। ऑलराइट गाइस ये मशीन आगे जा रही है और शायद ये अपना काम स्टार्ट कर देगी। ओह my God, क्या स्पीड में गई है वो।
अरे ये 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 क्या चीज़ है भाई हमारे सामने? ए मशीन सामने से हट जा वरना तबाह कर देंगे।
चल मेरी मशीन दिखा देगा माल। ओ my God, ये तो गॉड लेवल की लेजर चला रही है लिटरली में। इसने ब्लैक Franklin की आर्मी को तहस नहस कर दिया। चलो गाइस जल्दी से इस जाल को हटाते हैं और उस बेबी hulk के सूट को लेकर चलते हैं। गाइस वो कहाँ से बेबी लग रहा है लिटरली में, मेरे जितनी हाइट का एक जायंट hulk बेबी का सूट है। चलो एक काम करते हैं, जल्दी से ना इस सूट को hulk के बच्चे को दे देते हैं, उसके बाद hulk खुश होकर मुझे बहुत सारे पैसे देगा। ऑलराइट जल्दी चलता हूँ। अरे वाह, hulk का बेटा खुश, hulk भी खुश।
अरे बाप रे, और thank you so much uncle ji, मेरे पापा के तो कुछ भी बस की नहीं है, आपने यहाँ पर सूट बताया, thank you so much.
अरे अरे मेरे बेटे, मैं यहाँ पर Franklin को पैसे तो दे रहा हूँ इसके बदले में, ऐसा मत कह तेरे पापा ने कुछ नहीं किया।
अच्छा ठीक है चलो माफ किया आपको।
गाइस अब hulk यहाँ पर मैं पैसे दे रहा है, देखते हैं कितने देगा। hulk के पास जितना पैसा है उतना ले जा। अरे वाह 90 मिलियन डॉलर। अब तो जरूर गाइस यहाँ पर मैं इतने पैसे में अपने लैपटॉप के थ्रू एक बढ़िया सा all father lava god का सूट खरीद पाऊंगा, जिससे कि मैं अपने shinchan को बचा पाऊं और हमारी फैमिली के नाम पर लगा हुआ वो कलंक हटा पाऊं। ऑल राइट गाइस, यहाँ पर देखिए एक सूट है जो 90 मिलियन डॉलर का है, लेकिन वो दिख नहीं रहा है। अरे बाप रे, ये तो रियल lava god टाइप का लग रहा है। इसको देख के तो मुझे मेरे भाई lava god की याद आ गई। अरे वाह, बेशक गाइस मैं छोटा हूं लेकिन लिटरली मैं दिख हूबहू all father lava god जैसा ही रहा हूं ना। अगर ऐसी बात है तो कमेंट में जल्दी ऐसे लिखो। और यहाँ पर मेरे पास वो मशीन जैसी खतरनाक लेजर आ गई है, मतलब अब तो मैं यहाँ पर वो रेड सन गॉड के जो चेले हैं जिसको हम बोलते हैं जायंट रेड दद्दू hulk, उनकी बैंड बजा ही सकता हूँ। चलो गाइस जल्दी चलते हैं।
अरे बाप रे, इस बार कौन आया? लगता है इसकी चटनी बना के सांभर बनाना पड़ेगा।
इस बार तुम लोग बचोगे नहीं। गाइस अब मैं इस विंड मिल का इस्तेमाल करके इन सबकी बैंड बजाऊंगा।
अरे बाप रे, अरे ऐसा कौन मारता है? अरे बच्चा सुनता, अब बैठ के बात करते हैं।
ये पिछली बार तुमने बात की थी क्या?
कौन है, कौन यहाँ पर ये बदतमीजी कर रहा है?
मैं हूँ, ये लो।
रेड सन गॉड चुपचाप अपनी एलिमेंटल पावर्स मुझे दे दे, मुझे अपनी फैमिली को बचाना है, उनके नाम पे लगा कलंक हटाना है। ये ले।
अरे नहीं, ये क्या है? अरे ये तो बहुत खतरनाक लेजर है।
तू भी क्या याद रखेगा। ये ले। वाह, मैंने यहाँ पर जायंट रेड सन गॉड को भी लिटरली में उसकी जगह से हिला के रख दिया।
अरे बाप रे, मेरी हालत खराब कर दी Franklin तूने।
ऑल राइट गाइस, देखिए नीचे जमीन पर पड़ा है एलिमेंटल पावर वाला अंडा जो कि रेड सन गॉड की बॉडी से दूर हो गया है। अब रेड सन गॉड मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। चलो जल्दी चलते हैं। ये ले, हट जा सामने से, मुझे कोई नहीं रोक सकता।
मैं तुझे रोक कर रहूंगा।
ओ नो, ये मुझे रोकना चाह रहा है, लेकिन मैं हटूंगा नहीं, ना ही पीछे रहूंगा। ऑल राइट गाइस, अब जल्दी से हम टोनी स्टार्क के पास चलते हैं। टोनी स्टार्क, ये खतरनाक एलिमेंटल अंडा मैं लेकर आ गया हूँ, वो भी सीधे रेड सन गॉड से।
क्या बात है Franklin, तूने तो यहाँ पर कमाल कर दिया। अब बस मुझे इस जायंट एलिमेंटल एग को हमारे प्यारे all father lava god के हेड के अंदर रखना होगा, जिससे कि उसकी जान वापस आए और वो हमें बताए कि असल में उसको किसने मारा है, जिससे कि हमारी फैमिली के नाम पर लगा हुआ कलंक दूर हट पाए और साथ साथ में all father lava god भी जिंदा हो जाए।
बिल्कुल सही कहा, जिससे कि मैं भी giant all father three headed lava god बन पाऊं या फोर हेडेड।
बिल्कुल Franklin, तू सब बन जाना। ऑलराइट गाइस, मैंने यहाँ पर एलिमेंटल रख दिया है।
हाँ, इस उम्मीद करता हूँ ये एलिमेंटल अंडा मेरे भाई lava god को जिंदा कर दे और उसके बाद ये भी पता चलेगा कि उसको किसने मारा है। ओ my God, lava god जिंदा हो रहा है।
मैं जिंदा कैसे हो गया, मुझे उम्मीद नहीं थी। avengers, मैंने सुना कैसे दुनिया वाले तुम पे कलंक लगा रहे थे। नहीं, तुम तो मेरे भाई हो।
अरे वाह गाइस, देखो shinchan वापस आ गया,
क्योंकि दुनिया वालों को पता चल गया कि lava god को हमने नहीं मारा है, जबकि उसी के फादर गॉड फादर डैड ने मारा है। ओ, और Franklin, इसीलिए हमारी पूरी दुनिया ने तेरे को ये गिफ्ट दिया है, ये मेरी तरफ से भी, ये ले।
क्या पूरी दुनिया के लोगों ने खुश होकर मेरी बहादुरी से और ईमानदारी से मुझे 400 मिलियन डॉलर दिए। ऑल राइट गाइस, 400 मिलियन डॉलर में तो हम all father lava god का एक एंड वाला सूट खरीदना चाहते हैं। देखते हैं। ओ माय गॉड, यार ये तो रियल lava god से भी ज्यादा खतरनाक और विशाल सूट निकला।
अरे वाह Franklin, तूने तो मुझसे भी ज्यादा बड़ा सूट ले लिया।
बिल्कुल गाइस, अगर आपको मेरी वाली फॉर्म पसंद आई तो प्लीज स्क्रीन पर जो वीडियो देख रहे हैं वो भी देख लीजिए, बहुत ज्यादा मजा आएगा। Thank you so much. Hey.